नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC PET 2021 के लिए आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस की। जी हाँ दोस्तों, हम डेली बेसिस पे लगभग 30 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर करवाएंगे आपको। जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के 30 इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे। practice set के माध्यम से इसको हम डे बाय डे आप तक पहुंचाएंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सीरीज होने वाली है आपके UPSSSC PET 2021 के लिए। तो ये 30 प्रश्न को आपको बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है, बिल्कुल ध्यान से अटेंड करना है, क्योंकि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग आपका जो सिलेबस जारी किया गया है उस सिलेबस के अकॉर्डिंग इन इस इन क्वेश्चंस को सेट किया गया है। तो डेली बेसिस पर यह practice set आपको उपलब्ध होगा। अगर इस वीडियो पर अगर आपकी प्रतिक्रिया, आपका रिस्पांस अच्छा रहता है तो इस सेट को हम और आगे बढ़ाते रहेंगे। अगर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको यह practice set कैसा लगा। अगर आपको यह पसंद आएगा तो तभी हम इसको और आगे बढ़ाएंगे, नहीं तो इसको हम आगे नहीं बढ़ाएंगे। तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको यह जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं डेली बेसिस पे चाहिए हैं या चाहिए या नहीं, तो आप कमेंट बॉक्स में इसका जवाब जरूर दीजिएगा। तो चलिए आज का जो पहला हमारा practice set है उसको सॉल्व कर लेते हैं और देख लेते हैं कि आज का फर्स्ट जो हमारा practice set है इसमें हमने कौन-कौन से इंपॉर्टेंट 30 प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए आज की सेशन को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सामने देख रहे हैं आप, अ, 2022 का जो फुटबॉल विश्व कप होगा उसकी मेज़बानी कौन सा देश करेगा? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो 2020 का जो फुटबॉल विश्व कप होगा यह कतर में होगा, तो आप याद रखिएगा ऑप्शन जो इसका डी है बिल्कुल सही है। 2020 का जो फीफा वर्ल्ड कप होगा यह कतर में होगा, तो ऑप्शन इसका डी बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस किस वर्ष मतलब किस दिन मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 29 जून के दिन, आप याद देखिएगा प्रतिवर्ष 29 जून के दिन जो है भारत में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस को मनाया जाता है। यह जो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस है किसके बर्थडे के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो भारत में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था पीसी महालनोबिस, इनका नाम आपको याद रखना है पीसी महालनोबिस। इन्हीं का जो जन्म दिवस होता है 29 जून भारत में राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि भारत में सांख्यिकी का जो पिता है पीसी महालनोबिस को कहा जाता है, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, यहाँ पे आप देख लीजिए, कुछ मैंने यहाँ पे इवेंट्स, जो खेल के इवेंट्स हैं उनको मैंने यहाँ पे अपलोड किया हुआ है। यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जा सकते हैं करंट अफेयर्स के सेक्शन में, तो इन्हें आप देख लीजिएगा एक बार। इनका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इसको मैं पढ़ने नहीं जाऊंगा, तो आप वीडियो को पॉज करके इसको वन बाय वन करके देख सकते हैं कि कौन-कौन से वर्ष में कौन-कौन से गेम, इंपॉर्टेंट गेम है, उनका आयोजन किस वर्ष में किया जाएगा। यहाँ से प्रश्न लगातार एग्जाम बनते हैं, तो इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या वीडियो को पॉज करके आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा। यहाँ से डेफिनेटली आपके एग्जाम में एक प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, 2021 का जो ओलंपिक खेल होगा इसका आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? मैं आपको बता दूं ये जो ओलंपिक खेल थे 2020 में होने वाले थे, परंतु कोरोना वायरस के चलते इनका जो स्थग, इनका जो होने वाला समय था उसको बढ़ा दिया गया। तो अब ये 2020 की जगह 2021 में खेले जाएंगे, कहाँ पे? जापान की राजधानी टोक्यो में। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल से, इससे पहले भी 2020 में भी ये टोक्यो में होने वाले थे, तो अब ये 2021 में टोक्यो में खेले जाएंगे ओलंपिक खेल। यहाँ पे ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की बात हो रही है, यानी कि समर ओलंपिक्स गेम की बात हो रही है। अगला प्रश्न है इसरो। इस प्रश्न को मुझे आशा है आप सभी बता देंगे, क्योंकि मैंने इसरो का एक वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। आपका जो सिलेबस जारी किया गया था इसरो का, उस मतलब U P triple S C P T का जो सिलेबस जारी किया गया था उसमें इसरो का भी टॉपिक दिया गया था स्टैटिक जीके में। तो अगर आपने इसरो वाला वीडियो हमारा देखा होगा तो इसको डेफिनेटली आप सॉल्व कर लेंगे इस प्रश्न को। तो प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, इसरो का मुख्यालय वर्तमान में कहाँ है? तो इसरो का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा बेंगलुरु में। इसरो की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में तथा इसरो के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? के सिवन। तो इतनी सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगर आपको डिटेल्ड नॉलेज चाहिए आपको इसरो के बारे में तो आप जाके हमारे चैनल पे इसरो, इसरो का जो वीडियो है उसको आप देख सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, बंगाल विभाजन किस वर्ष किया गया था? इस वीडियो को मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है पूरे डिटेल में। तो बंगाल का जो विभाजन था 16 अक्टूबर 1905 में ऑफिशियल रूप से कर दिया गया था। इस समय वायसराय कौन था भारत का? तो लॉर्ड कर्जन, यानी कि लॉर्ड कर्जन के द्वारा जो है बंगाल का विभाजन कर दिया गया था 16 अक्टूबर 1905 को। अगला प्रश्न क्या है, इडुक्की बांध निम्न में से किस नदी पर है? तो इडुक्की बांध आपको मिलेगा पेरियार नदी पर। पेरियार नदी बहती है आपकी केरल में, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है, यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज कुल कितने हमारे संविधान में है? तो टोटल 11 फंडामेंटल ड्यूटीज का जिक्र है हमारे संविधान में। बयालीसवें संविधान संशोधन, बयालीसवां जो संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था, इसी के तहत जो है और ग्यारह मतलब टोटल ग्यारह मौलिक सॉरी मौलिक कर्तव्यों को सम्मिलित किया गया था, तो इसे आप ध्यान दीजिएगा। तथा यह जो मौलिक कर्तव्यों के लिए समिति बनी थी उसका नाम था स्वर्ण सिंह समिति, यानी कि स्वर्ण सिंह समिति के रिकमेंडेशन पर ही जो है मौलिक कर्तव्यों को जगह दी गई थी हमारे संविधान में, तथा इसके लिए संविधान संशोधन किया गया था, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। अगला प्रश्न क्या है, इसमें से कौन सी नदी सिंधु की सहायक नदी है? तो तीनों झेलम, चिनाब और रावी, यानी कि तीनों नदियां जो हैं ये सिंधु नदी की सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ब्रह्मांड कितना प्राचीन, यानी कि ब्रह्मांड जो हमारा है यह कितना पुराना है? तो हमारा जो ब्रह्मांड है यह लगभग तेरह दशमलव आठ बिलियन वर्ष पुराना, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है क्या है, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है? तो ए डी बी यानी कि एशियाई विकास बैंक का हेडक्वार्टर आपको मिलेगा और मनीला में, फिलीपींस की जो राजधानी मनीला है यहीं पे आपको मिलेगा एशियाई विकास बैंक का हेडक्वार्टर। आप बताइए कमेंट बॉक्स में कि एशियाई विकास बैंक का वर्तमान में अध्यक्ष कौन है। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको बताना है, इसके अध्यक्ष और इसके उपाध्यक्ष वर्तमान में कौन है एडीबी के, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है?
सो संतोष ट्रॉफी का संबंध है फुटबॉल से, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, फुटबॉल। अगला प्रश्न क्या है, स्वराज पार्टी का गठन कब किया गया था? तो स्वराज पार्टी का जो गठन है 1922 में किया गया था, तो राइट आंसर आपका जाएगा वर्ष 1922 में जो है स्वराज पार्टी का गठन किया गया था। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, भारत का रॉकेट प्रक्षेपण पैड इसमें से कौन सा है? तो तीनों ही भारत के रॉकेट प्रक्षेपण पैड हैं। श्रीहरिकोटा में आपको मिलेगा, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम उड़ीसा, ये तीनों जो हैं आपको भारत के रॉकेट प्रक्षेपण पैड हैं। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न क्या है, मिट्टी के अध्ययन को किस रूप में से जाना जाता है, यानी कि मिट्टी के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो मिट्टी के अध्ययन को कहा जाता है पेडोलॉजी, यानी कि ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही, मिट्टी के अध्ययन को पेडोलॉजी के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय एकता दिवस जो है, जो बर्थडे होता है सरदार वल्लभ भाई पटेल का, आप याद देखिएगा भारत में सरदार वल्लभ भाई पटेल का जो बर्थडे होता है इसको हम मनाते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में 31 अक्टूबर के, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न क्या है, विश्व का पहला कैशलेस देश कौन सा है? तो विश्व का पहला कैशलेस देश बना है आपका स्वीडन, यानी कि ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, स्वीडन। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो उसका जो गलनांक होता है वह बढ़ जाता है, यानी कि ऑप्शन जो इसका बी है बिल्कुल सी गलनांक बढ़ जाएगा। अगला प्रश्न क्या है, गर्मियों में सफ़ेद कपड़े क्यों पहने जाते हैं? क्योंकि ये जो है उष्मा के बुरे अवशोषक होते हैं, यानी कि जो सफ़ेद कपड़े होते हैं ये उष्मा को अवशोषित नहीं करते, इस कारण से सफ़ेद कपड़े जो है गर्मियों में पहने जाते हैं। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है, चमगादड़ जो है अंधेरे में भी उड़ सकते हैं, किसकी सहायता से? तो जो चमगादड़ चमगादड़ होते हैं ये अंग्रे मतलब अंधेरे में भी उड़ सकते हैं और अल्ट्रासोनिक वेव की सहायता से, यानी कि ऑप्शन इसका बी बिल्कुल से अल्ट्रासोनिक वेव की सहायता से जो है चमगादड़ जो होते हैं ये अंधेरे में भी उड़ सकते हैं। अगला प्रश्न क्या है, एल्युमिनियम किस खनिज से प्राप्त होती है? तो एल्युमिनियम जो है आपको प्राप्त होती है बॉक्साइट से, यानी कि बॉक्साइट से जो है आपको एल्युमिनियम प्राप्त होती है। अगला प्रश्न क्या है, दाब का एसआई मात्रक आपसे पूछा जा रहा है। तो दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? पास्कल। आप याद देखिएगा दाब का एसआई मात्रक होता है पास्कल, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न क्या है, विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम की तरंग दैर्ध्य की सीमा किस प्रकाश के बीच होती है? तो विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम की जो वेवलेंथ होती है यह उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉम से लेके अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम के मध्य होती है। तो आप इसे याद देखिएगा उनतालीस सौ एंगस्ट्रॉम से लेके अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम के मध्य होती है विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम की तरंग दैर्ध्य। अगला प्रश्न क्या है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में किसके द्वारा बदला जाता है?
तो <clears throat> तो जो डायनेमो होता है यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, जो यांत्रिक मतलब डायनेमो होता है यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। अगला प्रश्न क्या है, यदि पृथ्वी पर से कोई चट्टान चंद्रमा पर ले जाई जाएगी तो उसमें क्या परिवर्तन होगा? तो उसका जो भार होता है वह नहीं बदलता है। तो आप इसे याद रखिएगा, उसका जो भार होता है वह नहीं बदलेगा, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न क्या है, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? <clears throat> तो 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को जो है प्लासी का युद्ध लड़ा गया था। आप याद देखिएगा, अंग्रेजों और सिराजुद्दौला के मध्य जो है 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को प्लासी का युद्ध लड़ा गया था, जिसमें सिराजुद्दौला की हार हुई थी। अगला प्रश्न क्या है, बक्सर का युद्ध कब लड़ा गया था? दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट युद्ध हैं। तो 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को जो है बक्सर का युद्ध लड़ा गया था। तो आप इसे याद देखिएगा, 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को जो है बक्सर का युद्ध लड़ा गया था। अगला प्रश्न क्या है, शिवाजी के प्रशासन पेशवा किसे कहा जाता था? तो शिवाजी के प्रशासन में पेशवा रक्षा मंत्री को कहा जाता था। तो ऑप्शन जो इसका ए है बिल्कुल सही है, रक्षा मंत्री को। अगला प्रश्न क्या है, भारत की प्रथमतः पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? तो भारत की जो प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म थी इसका नाम था किसान कन्या, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है, किसान कन्या। अगला प्रश्न क्या है, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? तो आप याद रखिएगा, भारत छोड़ो आंदोलन की जो शुरुआत है 1942 में हुई थी। आप इसे याद रखिएगा, 9 अगस्त 1942 को जो है ऑफिशियल रूप से भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी तथा इसी आंदोलन के समय जो है महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। आज का लास्ट प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो टर्की को, जिसकी रंग राजधानी आपको मिलेगी अंकारा, टर्की की राजधानी अंकारा है तथा इसी टर्की को जो है यूरोप का मरीज कहा जाता है। तो ये 30 इंपॉर्टेंट प्रश्न थे आपके UPSSSC PET 2021 के लिए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.